तुम्हारी
की कायनात में welcome.
तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूं कि आप अच्छे होंगे। तो आज हम जिस फिल्म के बारे में बात करने जा रहे हैं वो मूवी सबकी पसंदीदा मूवी है। ऋतिक रोशन की फिल्म क्रिश 3 के रिलीज होने के बाद से ही फैंस इसके अगले पार्ट का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। सुपरहीरो पर बेस्ड इस फिल्म के सभी पार्ट फैंस को खासा पसंद आए हैं। बच्चे हों या बड़े, इस सीरीज की हर फिल्म लोगों के दिलों दिमाग पर रिलीज होते ही छा गई। अब इसके चौथे पार्ट का इंतजार कर रहे फैंस के सब्र का बांध टूट रहा है। इस बीच अब राकेश रोशन ने इस फिल्म की रिलीज डेट को लेकर खुलासा किया है। ऋतिक रोशन की फिल्म क्रिश 3 के रिलीज होने के बाद से ही फैंस इसके अगले पार्ट का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। सुपरहीरो पर बेस्ड इस फिल्म के सभी पार्ट फैंस को खासा पसंद आए हैं। बच्चे हों या बड़े, इस सीरीज की हर फिल्म लोगों के दिलों दिमाग पर रिलीज होते ही छा गई। अब इसके चौथे पार्ट का इंतजार कर रहे फैंस के सब्र का बांध टूट रहा है। इस बीच अब राकेश रोशन ने इस फिल्म की रिलीज डेट को लेकर खुलासा किया है। क्रिश सीरीज की आखिरी फिल्म क्रिश 3 2013 में रिलीज हुई थी। इसके बाद से लेकर अभी तक चौथे पार्ट को लेकर कई कयास लगाए गए। हालांकि फिल्म की ऑफिशियल रिलीज डेट को लेकर आधिकारिक तौर पर अब तक कोई अनाउंसमेंट नहीं हुई है। अब इस सीरीज के डायरेक्टर राकेश रोशन ने फिल्म के रिलीज होने की बात और इसको बनने में लग रहे इतने समय के बारे में बात की है। एक न्यूज पोर्टल को दिए इंटरव्यू में राकेश रोशन ने खुलासा किया कि क्रिश 4 को बनाने की उन्हें कोई जल्दी नहीं है। मूवी की शूटिंग ही 2024 के बाद शुरू होगी। फिलहाल उनकी टीम स्क्रिप्ट पर काम कर रही है और इसके बाद ही प्री प्रोडक्शन का काम शुरू होगा। उन्होंने बताया कि किसी भी फिल्म को बनाने के लिए उन्हें अपना समय चाहिए होता है, वो क्रिश 4 को पूरा करने में किसी भी तरह की जल्दबाजी में नहीं है। जिस तरह का क्रिश का कॉन्सेप्ट है उस पर शायद ही कभी फिल्म बनी हो। राकेश रोशन ने कहा कि फिल्म का सब्जेक्ट और कहानी पूरी तरह अलग है, जिसके चलते उन्हें इसके चौथे पार्ट को बनाने में इतना समय लग रहा है। ऋतिक रोशन के वर्क फ्रंट की बात करें तो फिलहाल वो वॉर 2 को लेकर चर्चाएं बटोर रहे हैं। इस फिल्म को अयान मुखर्जी डायरेक्ट कर रहे हैं। वहीं अगले साल उनकी फिल्म फाइटर रिलीज होगी, जिसमें उनके अपोजिट दीपिका पादुकोण नजर आएंगी। क्रिश 3 साल 2013 में रिलीज की गई थी, जिसके बाद फिल्म के चौथे पार्ट को लेकर कई खबरें सामने आईं। हाल ही में फिल्म के डायरेक्टर राकेश रोशन ने फिल्म को लेकर ताज़ा अपडेट साझा किया है। डायरेक्टर ने एक न्यूज पोर्टल को दिए गए इंटरव्यू में बताया कि क्रिश 4 को बनाने में वे बिल्कुल भी जल्दी नहीं करना चाहते हैं। फिल्म की शूटिंग 2024 के बाद शुरू होगी। फिल्म की स्क्रिप्ट को लेकर टीम काम कर रही है। इसके बाद प्री प्रोडक्शन पर काम शुरू किया जाएगा। तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूं कि आप अच्छे होंगे। तो आज हम जिस फिल्म के बारे में बात करने जा रहे हैं वो मूवी सबकी पसंदीदा मूवी है। ऋतिक रोशन की फिल्म क्रिश 3 के रिलीज होने के बाद से ही फैंस इसके अगले पार्ट का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं।
सुपर हीरो पर बेस्ड इस फिल्म के सभी पार्ट फैंस को खासा पसंद आए हैं। बच्चे हों या बड़े, इस सीरीज की हर फिल्म लोगों के दिलों दिमाग पर रिलीज होते ही छा गई। अब इसके चौथे पार्ट का इंतजार कर रहे फैंस के सब्र का बांध टूट रहा है। इस बीच अब राकेश रोशन ने इस फिल्म की रिलीज डेट को लेकर खुलासा किया है। ऋतिक रोशन की फिल्म क्रिश तीन के रिलीज होने के बाद से ही फैंस इसके अगले पार्ट का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। सुपर हीरो पर बेस्ड इस फिल्म के सभी पार्ट फैंस को खासा पसंद आए हैं। बच्चे हों या बड़े, इस सीरीज की हर फिल्म लोगों के दिलों दिमाग पर रिलीज होते ही छा गई। अब इसके चौथे पार्ट का इंतजार कर रहे फैंस के सब्र का बांध टूट रहा है। इस बीच अब राकेश रोशन ने इस फिल्म की रिलीज डेट को लेकर खुलासा किया है। क्रिश सीरीज की आखिरी फिल्म क्रिश तीन 2013 में रिलीज हुई थी। इसके बाद से लेकर अभी तक चौथे पार्ट को लेकर कई कयास लगाए गए। हालांकि फिल्म की ऑफिशियल रिलीज डेट को लेकर आधिकारिक तौर पर अब तक कोई अनाउंसमेंट नहीं हुई है। अब इस सीरीज के डायरेक्टर राकेश रोशन ने फिल्म के रिलीज होने की बात और इसको बनने में लग रहे इतने समय के बारे में बात की है। एक न्यूज पोर्टल को दिए इंटरव्यू में राकेश रोशन ने खुलासा किया कि क्रिश चार को बनाने की उन्हें कोई जल्दी नहीं है। मूवी की शूटिंग ही 2024 के बाद शुरू होगी। फिलहाल उनकी टीम स्क्रिप्ट पर काम कर रही है और इसके बाद ही प्री प्रोडक्शन का काम शुरू होगा। उन्होंने बताया कि किसी भी फिल्म को बनाने के लिए उन्हें अपना समय चाहिए होता है, वो क्रिश चार को पूरा करने में किसी भी तरह की जल्दबाजी में नहीं है। जिस तरह का क्रिश का कॉन्सेप्ट है उस पर शायद ही कभी फिल्म बनी हो। राकेश रोशन ने कहा कि फिल्म का सब्जेक्ट और कहानी पूरी तरह अलग है, जिसके चलते उन्हें इसके चौथे पार्ट को बनाने में इतना समय लग रहा है। ऋतिक रोशन के वर्क फ्रंट की बात करें तो फिलहाल वो वॉर दो को लेकर चर्चाएं बटोर रहे हैं। इस फिल्म को अयान मुखर्जी डायरेक्ट कर रहे हैं। वहीं अगले साल उनकी फिल्म फाइटर रिलीज होगी, जिसमें उनके अपोजिट दीपिका पादुकोण नजर आएंगी। क्रिश तीन साल 2013 में रिलीज की गई थी, जिसके बाद फिल्म के चौथे पार्ट को लेकर कई खबरें सामने आईं। हाल ही में फिल्म के डायरेक्टर राकेश रोशन ने फिल्म को लेकर ताज़ा अपडेट साझा किया है। डायरेक्टर ने एक न्यूज पोर्टल को दिए गए इंटरव्यू में बताया कि क्रिश चार को बनाने में वे बिल्कुल भी जल्दी नहीं करना चाहते हैं। फिल्म की शूटिंग 2024 के बाद शुरू होगी। फिल्म की स्क्रिप्ट को लेकर टीम काम कर रही है। इसके बाद प्री प्रोडक्शन पर काम शुरू किया जाएगा। आप हमें अपना प्यार ऐसे ही देते रहे, आपके प्यार की वजह से ही हम इतना कुछ कर पाते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करो, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करो। हम आपके लिए ऐसी और वीडियो लाते रहेंगे। Thank you for watching.